अगनी पत्थ योजना इस देश के नौजवानों को अगनी में जोकने की योजना है इस योजना को सरकार को तुरंट वापस लेना चाहिए और यह जो लॉली पॉप बाली भाशा है न इस लॉली पॉप की भाशाओं को बंद करना चाहिए और जहां तक बिहार में हिंसा का सवाल है उसमें हिंसा क्यों हुआ है क्योंकि वहाँ नौजवानों का सब्र जो है पानी सर से उपर चला गया हमको पता है कि आर्मी में कौन लोग जाते है गरीमंतरी का बेटा आर्मी में नहीं जाएगा OBCCI का सेकरेटरी बनेगा हमको पता है कि वहाँ पे सेवा करने वाले कौन लोग होते हैं गरीब किसान मजदूर के बच्चे होते हैं कोई नेता का बाल बच्चा आर्मी में नहीं जाता है जाता है प्रधान मंतरी भी जाते हैं फोटो खिचवाने के लिए फोटो खिचवाने के लिए बर्धी पहनना एक बात होता है देश की भक्ती के लिए सरवोत सम्मान के लिए बर्धी पहनना दूसरी बात होती है दीपावली में जा करके मिठाई बाट देंगे है उसके वादा करके अगनी पत्योजना ला करके देश की जवानों का दिवाला निकाल देंगे मंतरी कह रहे हैं कि आपको 20 लाख रुपया मिल जाएगा इस उम्र में यह वही भाशा नहीं है कि पधान मंतरी जी बोले थे कि काला धन वापस आ जाएगा तो आपके खाते में 15 लाख रुपया मिल जाएगा मिल गया क्या 15 लाख रुपया जिस खाते में 15 लाख रुपया मिलने वाला था ना उसी खाते में 20 लाख रुपया भी मिलेगा यह जो बच्चे हैं यह उस उमीद में अपने गाउं में रह रहे हैं दोर रहे हैं जारा गर्मी बरसात सरकों पे मैदानों में रेत पे कि इनको किसी दिन सेना में सेवा देने का मौका मिलेगा ये मौका इनसे जब छीना जा रहा है तो इनका सब्र तूट गया है लेकिन मैं इन तमाम नौजवानों से भी एक अपील करना चाहता हूँ दोस्त हम किसान के बच्चे हैं और हमारे माबाप ने इस सरकार को जुकाया है इस सरकार को बताया है कि ये देश गांधी का देश है और गांधी के देश में सत्य और अहिंसा से ही कोई लड़ाई जीती जा सकती है इसलिए भार्त्य राष्टे कॉंग्रेस की तरफ से इस आंदूलन का क्योंकि कल को आपको वही संपत्ती इसी परधानमंत्री से बचाना भी है क्योंकि देश की संपत्ती यो दोस्त को बेचने वाले है ये हमारे आपके टेक्स के पैसे की संपत्ती है इसकी रच्छा कीजिए सत्य और अहिंसे के रास्ते पे चलिए और किसानों ने 700 लोगों की सहादत देने के बाद एक चाल से ज़्यादा आंदोलन चलाया सांटीपुन तरीके से चलाया तमाम तरह के आरोप लगाएगे जैसे आज आज आपके आंदोलन को कहते हैं उपद्रभी, तोर फोर करने वाले, हिंसा करने वाले ये कहां से आगए, कैसे आगए, कौन है इसके लिए जिम्मेबार और विपक्ष के माथे पर मत खेलिए विपक्ष की बात जनता अगर सुन रही होती तो आप देश के परधानमंत्री नहीं होती भरतिया नहीं की जा रही है हकीकत क्या है? हकीकत ये है, कि ये असली बात देश की जनता से चुपाना चाहते है असली बात क्या है? आप सब लोगों को याद है कि जब नोट बंदी की गई तो यह दावा किया गया कि इसके बाद नकसलवाल समाप्त हो जाएगा आतंगवाद समाप्त हो जाएगा कल ही जो है एक सब इंस्पेक्टर की फिर से टार्गेटिंग किलिंग की गई है नकसलवाद की घटनाएं हो रही है आतंगवादी घटनाएं लगातार हो रही है अगर नोट बंदी करने के बाद आतंगवाद समाप्त हो जाता तो पुलवामा की घटना कौन करके गया है? कैसे पुलवामा की घटना हुई है? तो ये दावा करते हैं. जब उस दावे का आप परताल करेंगे, तो आपके उपर ही आरोप लगाना शुरू कर देंगे. एक WhatsApp मेसेज घूम रहा है, जिसमें कहा जा रहा है कि जिस भी योजना क Congress बिरोध कर रही हो, ऐसा आप मान लिजे कि वो योजना सही है. Congress के बिरोध करने से आप चलते हैं. आप सत्ता में बैठे हुए मोदी जी, आपके उपर देश की जनता ने भरोशा किया है. विपक्ष के भरकाने से लोग भरक जाते, विपक्ष कही हुई बात लोग मान लेत तो परधान मंतरी मोदी जी होते है. इस देश के लोगों ने मोदी जी के उपर भरोशा किया. और मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि यह वही नौजवान है. यह उस वक्त हिंसा नहीं किये, जब इनके मावाप हज़ारों किलोमीटर पैदल चल करके अपने घर गये. यह वह कि सरकार से भारतिया रास्ट्य कॉंग्रिस की तरफ से यह अपील करना चाहता हूँ कि यह कोना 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 सोतली भुतो कोना खेलना बंद कीजिए. आप हकीकत में बताइए कि रियलिटी क्या है. कि आपने भी पक्च को पूछा, आपने भी पक्च को पूछा कि हम कोई दसा को समझिये साहब. हम ऐसे गाओं से आते हैं, ऐसे इलाके से आते हैं, कोई ऐसा साल नहीं गुजरता है साहब, कि हमारे इलाके में कोई सहादत न हुई हो. हमारे इलाके में लोगों के पास महज नौकरी नहीं है सेना. हम जानते हैं इस बात को. जब किसी परिवार में क किसी बच्चे को सीना की नौकरी मिलती है पूरे इलाके में उनका सम्मान होता है और दुख के साथ साथ जब एक पार्थिप सरीर गाउं आता है आखों में आंसू होने के बाबजूद उस इलाके का सीना गर्व से चोड़ा हो जाता है कि हमारे बच्चे ने जो है देश के लि भी इसको बोल रहे हैं कि उसमें से 25% लोगों को सहा 25% नहीं अप तु 25% ध्यान रखिएगा ये है सेल्समेन मेगा बंपर ओफर की मान सिकता अप तु 25% क्या होता है मतलब 25% की भी गारेंटी नहीं है ये मत समझे आपकी उसमें से एक को दे ही देंगे नौकरी बहुत चाल लिख दिया है अप टू 25 परसेंट और इसमें ये कितना गंभीर है इस गंभीरता का अप अंदाजा लगाईए कि अभी आये हुए तीन दिन हुए हैं घोशना किये हुए दो मेजर एमेंडमेंट हो चुका है और जो फाइदा गिनाये जा रहे हैं वो फाइदा तो पहले से है सेना में आर्म फोर्सेस में पैरा मिलिटरी में भरती होने की मैक्सिमम आयू 25 वर्स है 25 वर्स से जादा में तो आप बहाल ही नहीं हो सकते हैं उसके बाद अलग-अलग रैंक पे आप कितना समय तक सेवा देंगे वो पहले से निर्धारित है और जो लोग आर्मी की नौकरी समाप्त करके सेवा समाप्त करके आते हैं उनको अन जगहों पे सुपधायें दी जाती है भूद्पुर्व सैनिकों को सुपधायें दी जाती है भूद्पुर्व सैनिकों के परिवारों को सुपधायें दी जाती है और आप में से बहुत सारे लोग में बहुत साधारन बात करता हूं मुझे लंबी चोरी बात करनी नहीं आती है क्योंकि कहते हैं जाके पैरन फटे विवाई वो का जाने पीड पड़ा है